किसी भी प्रकार की कोई परिशानी है, अब उन परिशानियों को हटाने के लिए मैं आपको चार रत्म दे रहा हूँ, एक है लाजवत रत्म, एक है हीरा, और एक है फिरोजा, और एक है पांचकुकी रुद्राक्ष नेपाली, ये चार चीजे आपकी पचास या उससे जाधा परिशानियों का अंत तुरंत कर देंगे, दो हजार छेसो पचास रुपए में ये चारो ओरिजनल प्राण परतिष्ठित रत्म आप तक पहुंचाए जाएंगे, नमस्कार दोस्तो, मैं स्वागात रभजदन करता हूँ अपने सभी प्रिय दर्शकों का, कैसे हैं आप उमीद करता हूँ, बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे, प्रसंद में होंगे, आनंद में होंगे, राशी फल्क 5 जुलाई 2021 क्या कहते हैं आपके सितारे, आईए जानकारी चंद राशी और नाम राशी पर आधारित होगी, सबसे पहले जानते हैं आज सुबे का संचित पाजिशांग, सूर्य दे होगा, पांच बच के 28 मिनट एम पर, तेती है क्रिशन पक्ष एकादशी सूर्यास्त होगा, 7 बच के 23 मिनट पी एम पर, दिन है, सोंबा, चंद राशी मेश, नचछतर भरणी, अब जीत महुरत, 11 बच के 28 मिनट एम चलेके, 12 बच के 24 मिन पी एम तक, आज एकादशी का महान पर्व है, एकादशी में भगवान मिश्णू को परसंद करने के लिए जो प्रयास आप कर सकते हैं, करें, और आज चावल ना खाएं तो बहतर रहेगा, अब हम बात करते हैं, आज के विशेश की, विशेश में मैं फिर आपको बताने जा रहा हूँ, देखिए स्क्रीन पर सामने, एक तो मैं भी आपको दिखा रहा हूँ, और देखिए सामने आ गया यह रुदराक्ष, पांच मु नेपाली रुदराक्ष, फिर देखिए उसके नीचे स्कीन पर आगया हीरा, यानि डायमंड, अमेरिकन डायमंड, यह वो डायमंड है जिससे आप लगजरी पाएंगे, उसके बाद आगया यह फिरोजा, नमबर तीन पर, फिरोजा यानि की गुड लग, लग हर छेतर में बुड लग, उसके बाद यह चौथा आगया, लाजवत रत्, यह क्या है? यह है मुसीबतों से चुटकारा, शनी, राहू, केतू से चुटकारा, उनकी अशुक प्रभावों से चुटकारा, शनी की सारे सारी ध़ेया से चुटकारा, तो एक, दो, तीन, चार, यह चार रत् चारों दिशावों से आने वाली जो खुशिया है वो आपके दर्वाजे पर आएंगी, किसी भी चीज की कमी नहीं रहेगी पांच मुखिर रुद्राक्ष, शाक्षाद भगवान शिव, जीवित रहते हुए भी सुख, मृत्यू के बाद भी सुख उसके बाद आपका आया हीरा, यानि लगजरी, लगजरी क्या है? चमक धमक, पैसा, एश वारा, बड़ी गाड़ी, बड़ा घर, बड़ा बंगला उसके बाद आया फिरोजा, फिरोजा क्या है? गुड लग, हम कहते हैं न, मेरा भाग चमक जाए, मेरा लग गुड हो जाए, तो इसके लिए फिरोजा पहन की है, बड़ी बड़ी फिल्मी हस्तिया भी इसको पहनती है इसके बाद आया लाजवर्त रत्म, घर में जो भी नेगेटिव एनर्जी है, बच्चों का दिमाग कमजोर है, आपका खुद का दिमाग कमजोर है, भूल जाते हैं, यादाश कमजोर है, किसी ने जादू, टोना, मंतर कर दिया है, बूद प्रेद का साया है, घर में नकारा देश में हैं, तो परचान, 20 साल की जिन्गी हो गई, लेकिन सुकून नहीं मिला, 50 साल की उमर हो गई, लेकिन शान्ती नहीं मिली, बस जीए जा रहा है, दो साल पहले बहुत अमीर थे, दो साल बाद आज हालत खराब हो गई, दिन बदिन डाउन होते जा रहे हैं, पैसा कम करेंगे, L6, L6 लिखकर आ रहा है, L6 लिखकर वाटसअप करें, दिये गए नमबर पर नमबर भी दिखिए, सामने आ गया आपके सामने, इस नमबर पर वाटसअप करें, और उसके बाद ये आपके घर, आपके नाम राशी के नुसार, प्रान परतिश्चित करके, आपका भी गुडलग चमक सकता है, L6 से, अब बात करते हैं, आपकी राशी, मीन राशी, आज का दिन तकलीख भरा होगा, थोड़ा सा, थकान भरा होगा, थोड़ा सा, ये शारिरिक थकान होगी, मानसिक थकान होगी, लेकिन मनोबल उपर होगा, इस थकान के बावजूद आप काम करने के लिए आतुर होगे, इच्छुख होगे, आलस भी होगा, लेकिन हिम्मत नहीं हारेंगे आप, आप अपने आप विश्वास को बड़ा हुआ पाएंगे, आप जो भी फैस्टिल लेंगे, उसके लिए कड़ी मेहनत करेंगे, जो भी मिलेगा, कड़ी मेहनत से बिलेगा, जीवन साथी से रिष्टे बहतर होगे, संतान आपको शुख समाचार सुनाएगी, बच्चों की पढ़ाई लिखाई या उनका अधूरा होमवर्क वक्त पर पूरा कर लेंगे, काम के साथ सा थोड़ा सा मन खेल कूल या दूसी चीजों में भी लगाएंगे तो बढ़िया रहेगा, थोड़ा इंटर्टेन्मेंट करें जिससे ही उदासी और आलस चला जाए, थोड़ी एक्टिविटी करें, कोई योग करें, कोई खेलें, कोई पीवी में थोड़ा देर्मन जन कर लें, खराब मूड जल्दी ठीक हो जाएगा, छोटी-छोटी बढ़ जाएगी, विदेश शाक्तरा की त्यारी कर रहे हैं, तो आपके जो कागज हैं, उनको सही तरीके से फाइल करें, हो सकता है, कावजो की कभी इसकी कारण या कुछ भूल जाए, मिसिंग हो जाए, तो आपको तकलीफ आ जाए, आगे आने वाले वक्त में, दिमाग को शान करके काम करें, जलबाजी में बिलकुल काम नहीं करना है, जलबाजी में कुछ भी हासिल नहीं होगा, खान पान उटने बैटने, छोटी मोटी जो दिन की गतिविदियां हैं, उनको दरदर बना कर रखें, अगर आप नेता नगरी से जुड़े हैं, राहनीती से जुड हर कदम पर सोच विचाशकर कर कदम आगे बढ़ाएं, तो बहुत बढ़िया रहेगा, आज किसी कोट कचेरी के मामले में फैसला आपके पक्ष में आ सकता है, या फैसला खान को हो सकता है, या आपको लगेगा कि आने वाले दिनों में हम जीत जाएंगे, सब कुछ हमारे प पक्षभारी रहेगा, धर्म कर्म में आस्ता बनाये रखें, जीवर साती के साथ पढ़िया शाम बिताएंगे आप, प्रेम संबन्द की बात करें, तो जो सपने आपने देखे हैं, वो भविश में पूरा करने के लिए आप लोग एक कदम आगे बढ़ाएंगे, अब सपनो को वास्तिक्ता में बदलने की बाते शुरू हो जाएंगी, हकीकत में रिष्टो को जीने की जो बाते हैं उशुरू होंगी, दूरियां खत्म करके एक रिष्टे में बनने की बाते शुरू हो जाएंगी, दो दिल मिलकर शादार भवश बनाने की योजना बनाएंगे, दिम का प्रयोग जादा दिल का प्रयोग कम करिए का भावुक मत होईएगा वक्त थोड़ा सा उदासी का है यह उदासी कब गायब हो जाएगी आपको पता नहीं चलेगा इसलिए आप इस वक्त को इंजॉय करें मीम नाशी वाले पांच जुलाई एक अच्छा दिन है ओम नमो ग्राश उसके बाद आगया आपका हीरा और उसके बाद आगया आपका लखी स्टोन किसको क्या बोलते हैं फिरोज और यह है मुसीवतों से बचाने वाला लाजवरती चार स्टोन आपके हो सकते हैं और आपके घर में 400 खुशिया आन सकती हैं L6 लिखें वाटसेप नमबर अब यह नमबर आपके सामने हैं और मैसेज कर दें फिर हमारी टीम आपके संपर्क करेंगी 2650 रुपे का मूल है जीवन में तरक्की के रास्ते यह खोल देंगे और खुशिया आ जाएंगी नमस्कार